Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी कुछ समय पहले ही, हाल ही में कई राज्यों के राज्यपाल भी बदले गए हैं और कुछ समय पहले ही कई राज्यों के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी बदले गए थे, ठीक है? तो यदि आप लोगों ने राज्यों के राज्यपाल को याद करने की ट्रिक नहीं देखी है तो Online Study Point के प्लेलिस्ट में जाकर वह वीडियो ज़रूर देखिए। और आज का हमारा टॉपिक है ग्यारह उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों को याद करने की ट्रिक। मैं एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, मैंने आप लोगों के सारे कमेंट्स पढ़े हैं, मैं ये देखती हूँ कि आप लोगों को मेरे ट्रिकी वीडियो पसंद आते हैं, बस बात इतनी ही कि आप इसे शेयर नहीं करते। तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है और आप चाहते हैं कि मैं ऐसे वीडियो फिर से बनाऊँ, तो इसे शेयर ज़रूर किया करिए। और यदि आप लोग इसे शेयर नहीं करेंगे, पसंद नहीं करेंगे, तो इसका मतलब मैं यह समझूंगी कि आप लोगों को ट्रिकी वीडियो से ज़्यादा एमसीक्यू वीडियो पसंद है, तो मैं नेक्स्ट टाइम से एमसीक्यू बेस पे ही वीडियो लाऊंगी, ठीक है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। दिल्ली उच्च न्यायालय और गुवाहाटी उच्च न्यायालय, इसे याद करने की एक बहुत आसान ट्रिक है, मैं बताती हूँ। आप अपनी बड़ी बहन को क्या कह के बुलाते हैं? आप अपनी बड़ी बहन को बुलाते हैं दीदी, और कई लोग क्या बुलाते हैं? जिज्जी। क्या बुलाते हैं? दीदी और जिज्जी। सेम चीज़ यहाँ अप्लाई करना है। डी से दिल्ली, डी से डी एन पटेल, जी से गुवाहाटी, जी से गोस्वामी, ठीक है। अब आप लोगों को ये कंफ्यूजन हो रहा होगा कि डी से दिल्ली है, ठीक है, डी से अन्य न्यायाधीशों के नाम भी तो हो सकते हैं, सोचना लाजमी है। तो सुनिए, डी से डी एन पटेल है तो डी से मात्र एक न्यायाधीश का नाम और है, उनका नाम है दिनेश माहेश्वरी, ठीक है, दिनेश माहेश्वरी। लेकिन आप लोगों को कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, आप लोगों से मैं मुख्य न्यायाधीशों के बारे में डिस्कस कर रही हूँ। तो मुख्य न्यायाधीश हैं डी एन पटेल, जबकि जो दिनेश माहेश्वरी हैं वो दिल्ली उच्च न्यायालय में न्यायाधीश हैं। क्या है? न्यायाधीश। आपसे न्यायाधीश नहीं पूछा जाएगा, आपसे मुख्य न्यायाधीश पूछा जाएगा। तो केवल आप याद रखिए, डी से दिल्ली, डी से डी एन पटेल, ठीक है। अब जी से गोस्वामी और जी से गुवाहाटी, इसे आप लोगों को अलग तरह से याद करना है तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि यदि आप लोगों को कुछ समय बाद, यानी कि आप बहुत समय से किसी चीज़ की ख्वाहिश रख रहे हैं, वो चीज़ आपको मिल नहीं रही है और बड़े समय बाद जब आपने एक्सपेक्ट ही नहीं किया है और वो चीज़ मिल जाती है, ठीक है, तब आप क्या कहेंगे? वाह स्वामी वाह। क्या कहेंगे? वाह स्वामी वाह, क्या कमाल कर दिया, छप्पर फाड़ के दे दिया हमें। तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं गोस्वामी, ये भी आप याद रखिए।
अगला हम देखते हैं राजस्थान। तो राजस्थान को भी एक याद करने की बहुत आसान ट्रिक है। मैं जितने भी आप लोगों को राज्य के मुख्य न्यायाधीश बता रही हूँ, आप केवल राज्य के नाम के की पॉइंट पकड़ना है आपको। आप उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के नाम नहीं भी याद करेंगे तो आप लोगों को उस की पॉइंट से सब कुछ याद आ जाएगा। आप केवल राज्यों के की पॉइंट पकड़िए, जैसे कि राजस्थान, तो राजस्थान से आप पकड़िए राजा का स्थान, ठीक है।
राजा को ठंड लगती है, इसलिए वह अपने स्थान में भट्टी रखकर सोता है। क्या रख के सोता है? भट्टी। राजा को ठंड लगती है, इसलिए वह अपने स्थान पर भट्टी रख के सोता है। राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है रविंद्र भट्ट। हमारा अगला प्रश्न है मुंबई। अब मुंबई से कैसे याद करें? अच्छा, आप लोगों को कभी वेकेशन मनाने की इच्छा हुई तो आप लोग क्या सोचते हैं, हम जाए ना गोवा घूमने जाएं? सबसे पहले ख्याल तो यही आता है कि हम गोवा जाएं, है ना? तो आप सोचते हैं और जा नहीं पाते। क्यों नहीं जा पाते? क्योंकि आपका जोग नहीं बन पाता है। छुट्टी मनाने का, गोवा जाने का आपका जोग नहीं बन पाता। आप चाहते हैं कि गोवा जाए, और गोवा है कहाँ? गोवा है मुंबई में। तो गोवा घूमने का आपका जोग नहीं बन पा रहा है, इसलिए आप गोवा यानी कि मुंबई नहीं जा पा रहे हैं। मैंने गोवा का नाम इसलिए लिया क्योंकि जो गोवा है यह इसी यानी कि मुंबई के न्यायालयिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, गोवा मुंबई। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। आने को तो दादर एवं नगर हवेली द्वीप आते हैं, लेकिन गोवा स्पेशली आप याद रखिएगा कि यह मुंबई के न्यायालयिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। तो जोग यानी कि आपके मुंबई घूमने का, आपके गोवा घूमने का जोग नहीं बन पा रहा है। फिर अगला देखते हैं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश से आप की पॉइंट पकड़िए, केवल आंध्र। आंध्र का मतलब आप समझिए अंधा। आप इमेजिन करना है आपको, अंधे व्यक्ति हैं बहुत सारे और सभी एक लाइन में खड़े हुए हैं। एक लाइन में यानी कि एक क्रम में, एक क्रम में खड़े हुए हैं सारे अंधे व्यक्ति। ठीक है, एमसीक्यू में आपको ये सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, आप केवल समझने की कोशिश करिए।
फिर अगला है हमारा कोलकाता यानी कि पश्चिम बंगाल। इसे याद करने की एक बहुत आसान ट्रिक है, आप ध्यान से सुनिएगा। आप सभी जानते हैं पश्चिम बंगाल में किसका शासन है? दीदी का, यानी कि ममता बनर्जी जी का। तो दीदी कह लीजिए या टीएमसी, पश्चिम बंगाल में टीएमसी का शासन है तो टीएमसी टीबीएन, टीएमसी टीबीएन। तो ये बहुत आसान ट्रिक है याद करने की। कोलकाता के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है वह है टीबीएन राधाकृष्णन, तो ये आप याद रखिएगा। फिर अगला है झारखंड। आप केवल की पॉइंट पकड़िए, आपको ऑटोमेटिक चीज़ें याद होंगी। झारखंड से आप केवल पकड़िए झाड़ झाड़ू। मुझे झाड़ू लगाना है, आप लोग शांत हो जाइए। क्या करना है? मुझे झाड़ू लगाना है, आप लोग शांत हो जाइए वरना मैं मार दूंगी। ठीक है, आप केवल की पॉइंट पकड़िए, मैटर नहीं रखता कि क्या प्रोनाउंसिएट कर रहा है, बस आपको याद होना चाहिए। तो झारखंड के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है प्रशांत कुमार। फिर अगला आता है हिमाचल प्रदेश। इसकी मैंने राज्यपाल के लिए भी एक ट्रिक बनाई थी। क्या बनाई थी आप लोगों को याद होगा यदि आप लोगों ने मेरी ट्रिक वाली वीडियो देखी है राज्यपाल की। तो मैंने क्या कहा था राज्यपाल वाली वीडियो में, वह बोलती है अपनी सहेली से कि हिमा चलना, तो वह बोलती है कल चलेंगे, है ना।
बोलती है, हिमा चलना तो वो बोलती है, कल चलेंगे। तो कलराज मिश्र वहाँ के राज्यपाल बने हैं, मैंने बताया था। सेम उसी चीज़ को यहाँ अप्लाई करना है। तो आपकी किसी सहेली ने कहा कि हिमा चलना हिमा चलना तो आप क्या कहेंगे? नहीं, हम सुबह जाएँगे, हम कल सुबह जाएँगे। तो वी रामा सुब्रमण्यम है हिमाचल उच्च न्यायालय के, हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला आता है तेलंगाना। तेलंगाना से आप की पॉइंट पकड़िए, गाना, ठीक है? आपने किसी से कहा कि आप गाना गा के सुनाइए। आपने क्या कहा? गाना गा के सुनाइए। तो वह कौन सा गाना गा के सुनाएगा? रघुपति राघव राजा राम, ठीक है? गाने का नाम है रघुपति राघव राजा राम। गाने से आपको ऑटोमेटिक याद आ जाएगा। फिर अगला आता है कर्नाटक। यदि आप कोई बच्चा बहुत नाटक कर रहा है, यानी कि कर्नाटक, आप क्या कहेंगे? नाटक मत करो, यानी कि नाटक मत कर। तब भी वह कर रहा है तो आप क्या कहेंगे? तुझे डर वर नहीं लगता क्या? आप क्या कहेंगे? तुझे डर वर नहीं लगता क्या? डर का मतलब क्या है? भय। कोई बच्चा यदि नाटक कर रहा है तो आप क्या कहेंगे? कि तुझे डर वर नहीं लगता, यानी कि अभय श्रीनिवास ओका जी हैं कर्नाटक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला आता है अंतिम छत्तीसगढ़। इसे याद करने के लिए एक बहुत आसान ट्रिक का इस्तेमाल कीजिए। जो रामचंद्र भगवान हैं, वो छत्तीस किलो में या छत्तीसगढ़ों में आप कह सकते हैं भ्रमण किया था। रामचंद्र भगवान जी ने छत्तीसगढ़ों में भ्रमण किया था। तो छत्तीसगढ़ के जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है, वह है पी आर रामचंद्रन मेनन। आप लोगों को ट्रिक पता नहीं कैसी लगी, लेकिन आप लोगों को याद सब कुछ हो गया है। तो चलिए हम देखते हैं। दिल्ली उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो मैंने क्या कहा था? डी से दिल्ली और डी से डी एन पटेल। फिर अगला आता है प्रदीप नंदराजोग। आप की पॉइंट पकड़िए। आपका कहाँ जाने का जोग नहीं बन पा रहा है? आपका गोवा घूमने का जोग नहीं बन पा रहा है। गोवा यानी कि मुंबई। मुंबई उच्च न्यायालय या महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है प्रदीप नंदराजोग। फिर अगला आता है कोलकाता उच्च न्यायालय। कोलकाता से आपको याद आनी चाहिए दीदी, और दीदी से क्या याद आना चाहिए? टीएमसी, ठीक है? तो कोलकाता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है टीबीएन, यह टीएमसी से प्रोनाउंसिएशन करने में सिमिलर साउंड करता है। टीएमसी टीबीएन। टीबीएन राधाकृष्णन है कोलकाता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला है हमारा झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो झारखंड से आपको क्या कैच करना है? केवल झाड़ू। मुझे झाड़ू लगाना है, आप लोग शांत हो जाइए। याद आया? मुझे झाड़ू लगाना है, आप लोग शांत हो जाइए वरना मैं मार दूंगी। तो प्रशांत कुमार है झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला आता है हमारा हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? बहुत इजी है। हिमा चलना हिमा चलना नहीं, हम कल सुबह जाएँगे। हम कब जाएँगे? कल सुबह। सुब्रमण्यम। तो वी रामा सुब्रमण्यम है हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला आता है तेलंगाना। तेलंगाना से आप की पॉइंट पकड़िए गाना। आप लोग, आपने किसी से कहा गाना गा के सुनाइए, तो उसने कौन सा गाना गा के सुनाया आपको? उसने सुनाया रघुपति राघव राजा राम। क्या सुनाया? रघुपति राघव राजा राम। आप केवल की पॉइंट पकड़िए राज्यों के, तो आपको उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ऑटोमेटिक याद होंगे। केवल आपको राज्यों के की पॉइंट पकड़ने हैं। फिर अगला आता है गुवाहाटी। मैंने क्या बताया था? डी से दिल्ली, डी से डी एन पटेल और जी से गुवाहाटी और जी से गोस्वामी। ये दोनों नाम मैंने सेम सेम बताए थे, जी जी और डी डी। ये भी आप याद रखिएगा। फिर अगला आता है हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो आंध्र प्रदेश से आपने क्या कैच किया था? अंधा। तो अंधे व्यक्ति लाइन में खड़े हुए हैं, यानी कि क्रम से लगे हुए हैं, यानी कि विक्रमनाथ हैं आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला आता है छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो छत्तीसगढ़ों में किसने विचरण किया था, किसने भ्रमण किया था? तो रामचंद्र भगवान ने। रामचंद्र भगवान ने छत्तीसगढ़ों में विचरण किया था। पी आर रामचंद्रन मेनन है छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। फिर अगला आता है कर्नाटक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो कर्नाटक, नाटक कौन करता है? बच्चा। तो आगे इसका आंसर क्या है आप लोगों को पता ही है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ मैं बताना चाहती हूँ, जो आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय है, आप सभी जानते हैं कि यह भारत का पच्चीसवां उच्च न्यायालय बना है। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय भारत का पच्चीसवां उच्च न्यायालय बना है। और एक चीज़ मैं और बता दूं, आप लोगों ने उनका नाम ज़रूर सुना होगा, झाबरी प्रवीण कुमार का। तो आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश झावरी प्रवीण कुमार है, तो ऐसा नहीं है। झावरी प्रवीण कुमार को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया था। क्या नियुक्त किया था? कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश। लेकिन अब आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं विक्रम नाथ जी, ठीक है। और आंध्र प्रदेश में ही भारत का पच्चीसवां न्यायालय, पच्चीसवां उच्च न्यायालय खोला गया था। और एक चीज़ मैं बता दूं, जो उच्च न्यायालय होता है तो उस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति करते हैं। नियुक्ति तो राष्ट्रपति करते हैं, लेकिन शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ उस राज्य का राज्यपाल दिलाता है, ठीक है।
दोस्तों, यहाँ पे मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगी। मुझे पता है बहुत सारे लोग ये कमेंट करेंगे कि आपने 29 राज्यों के क्यों नहीं बताए। तो देखिए, आप लोगों को हार्ड वर्क नहीं करना, हार्ड वर्क करना है ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन आपको हार्ड वर्क से ज़्यादा स्मार्ट वर्क करना है। क्या करना है? स्मार्ट वर्क करना है, ताकि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें याद हो सकें। आप जानते हैं एग्ज़ाम में ट्रेंडिंग टॉपिक पूछने का पैटर्न चला आ रहा है, तो यदि आपसे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से क्वेश्चन पूछे ही जाने हैं तो जो नई नियुक्तियाँ हुई हैं, यानी कि कुल 11 उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। आप एक्स्ट्रा में एक चीज़ याद रख के चलिएगा, आप जिस राज्य से एग्ज़ाम दे रहे हैं, आप जिस राज्य से एग्ज़ाम दे रहे हैं वहाँ के भी उच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होंगे उनका नाम आप ज़रूर याद रख के चलिएगा। और एक चीज़ मैं बता दूँ, गीता मित्तल जी जो कि जम्मू कश्मीर में पहली महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुई हैं, तो गीता मित्तल जी का भी नाम आप याद रखिए। ग्यारह राज्यों के जो मैंने बता दिए, एक जिस राज्य से आप एग्ज़ाम दे रहे हैं उस राज्य का और गीता मित्तल जी का मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आप ज़रूर याद करके चलिएगा। तो I hope video पसंद आया होगा। मैं बार बार कह रही हूँ ये वीडियो शेयर कीजिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करेंगे मैं उतनी मोटिवेट होंगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.